तो ये गेम 2007 में Benidorm में खेली गई थी। तो इस गेम में White pieces के साथ Viswanathan Anand है और Black pieces के साथ मार्टिन। तो Viswanathan Anand ने शुरुआत की थी नाइट F3 से और ब्लैक ने रिप्लाई दिया knight F6, C4 English opening, Anglo Indian variation, E6 knight C3, D5 D4 knight D7 और ये game Queen's Gambit Declined variation में कन्वर्ट हो गई। C takes D4, E takes D4, bishop F4, C6, H3, knight और बिशप दोनों को जी फोर पर आने से प्रिवेंट करने के लिए। तो ब्लैक ने कंटिन्यू किया बिशप ई सेवन करके, E three, knight E four, bishop D three, knight F six, queen C two, knight takes knight और ब्लैक ने अपने नाइट को एक्सचेंज करवा लिया। सी टेक्स नाइट और ब्लैक ने किंग साइड कैसलिंग किया। और अभी खास बात यह है कि Viswanathan Anand के दोनों बिशप का टारगेट किंग साइड पर ही है। तो Viswanathan Anand ने पहले ए फोर मूव किया ताकि यहाँ पर बी फाइव मूव आता है तो इस पॉन को लिया जा सके। तो ब्लैक ने कंटिन्यू किया एच सिक्स करके, knight E five, knight D seven और नाइट एक्सचेंज की ऑफर को डिक्लाइन करते हुए Viswanathan Anand ने अपने नाइट को वापस एफ थ्री पर मूव कर लिया ताकि अगर बिशप भी आता है जी फाइव पर तो प्रेशर बना रहे जी फाइव पर। तो ब्लैक ने भी अपने नाइट को वापस एफ सिक्स पर मूव किया, जी फोर और अभी Viswanathan Anand ने किंग साइड पर अटैक करना शुरू कर दिया है। तो अभी किंग साइड पर कैसलिंग तो नहीं करेंगे। तो ब्लैक ने कंटिन्यू किया बिशप डी सिक्स करके और बिशप एक्सचेंज इसकी ऑफर है, लेकिन Viswanathan Anand ने पहले जी फाइव मूव करके नाइट पर प्रेशर बनाया और साथ में Viswanathan Anand इस जी फाइल को ओपन करना चाहते हैं। तो ब्लैक ने इस पॉन को कैप्चर किया, H takes G five, bishop takes G five, bishop E seven और पीछे जाके एक और लाइन देखते हैं। ब्लैक अगर यहाँ से इस पॉन को कैप्चर ना करके बिशप को कैप्चर करता है तो फिर Viswanathan Anand इस नाइट को कैप्चर कर सकते हैं और फिर जी फाइल आराम से ओपन हो जाती। H takes G five, bishop takes G five, bishop E seven, rook G one और ब्लैक ने बिशप डी सेवन मूव किया। और अभी वीडियो पॉज करके सोचिए कि Viswanathan Anand ने क्या मूव किया होगा, जिसके बाद ब्लैक ने Resigned ही कर दिया।
तो Viswanathan Anand ने बिशप एच सिक्स मूव किया और इस मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन ही कर दिया। तो रिजाइन की वजह क्या हो सकती है, चलो देखते हैं। तो प्रेशर अभी किंग साइड पर बढ़ चुका है। तो ब्लैक अगर यहाँ से जी सिक्स मूव करता है तो बिशप टेक्स जी सिक्स और फिर ब्लैक इस बिशप को कैप्चर करे या ना करे, नेक्स्ट मूव में बिशप मूव होने के बाद डबल चेक आएगा, रुक से भी आएगा और बिशप से भी आएगा। और फिर किंग के मूव होने के बाद बिशप जी सेवन और चेकमेट ही है। और ब्लैक अगर इस बिशप को कैप्चर कर लेता है तो क्वीन टेक्स जी सिक्स और किंग मूव होने के बाद चेकमेट ही है। और ब्लैक यहाँ से अपने नाइट को ई एट पर मूव करके जी सेवन पॉन पर सपोर्ट बनाने जाता है तो फिर नाइट ई फाइव ताकि Viswanathan Anand अपनी क्वीन को यहाँ से किंग साइड पर ला सके। और फिर बिशप से सपोर्ट बनाने जाता है ब्लैक, तो क्वीन ई टू और बिशप टेक्स नाइट के बाद क्वीन एच फाइव और ब्लैक यहाँ से अपने बिशप को वापस बचाने जाता है तो बिशप टेक्स जी सेवन और दोनों तरफ से चेकमेट आ रहा है, एच सेवन से भी आ रहा है और एच एट से भी आ रहा है। तो ब्लैक बिशप को कैप्चर करता है तो क्वीन एच सेवन और चेकमेट ही है। तो Viswanathan Anand ने बिशप एच सिक्स मूव किया और इस मूव के बाद ब्लैक ने रिजाइन ही कर दिया। और ऐसी ही गेम्स देखते रहने के लिए चैनल पर बने रहिए।